Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर सेकंड पॉलिनोमियल का इंट्रोडक्शन करेंगे इस वीडियो में। तो इंट्रोडक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी चैप्टर का, उसका सारा का सारा बेसिक, सारे बेसिक कंसेप्ट्स उस इंट्रोडक्शन के अंदर क्लियर किए जाते हैं। अगर आप इंट्रोडक्शन बिना किए आप एक्सरसाइज पे जंप कर जाते हैं तो आपको वहाँ पे डाउट आते हैं, बहुत सारे आपको कंसेप्ट्स क्लियर नहीं हो पाते हैं। तो मैं आपको सुजेस्ट करूँगा कि मैंने सभी चैप्टर्स की इंट्रोडक्शन वीडियो बनाई है, तो सभी चैप्टर्स की इंट्रोडक्शन वीडियो देखिए, स्टार्टिंग से क्वेश्चन कीजिए और I think आपको 99% चांसेज है कि आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएगा और कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। 1% आपको डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट कर दें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर कर दूंगा। तो चलिए देखते हैं इंट्रोडक्शन इस चैप्टर का पॉलिनोमियल का। सबसे पहले बात करते हैं पॉलिनोमियल का मतलब क्या होता है। आप बार बार पॉलिनोमियल पढ़ते रहते हैं, आपको पता ही नहीं होता है कि पॉलिनोमियल है क्या चीज़। तो सबसे पहले देखते हैं हमारा पॉलिनोमियल जो है वो दो वर्ड से मिलके बना है, पॉली प्लस नोमियल्स। अब इसका मतलब क्या है? पॉली मीन्स क्या होता है? मैनी मीन्स बहुत सारी, और नोमियल्स का मतलब होता है टर्म्स। जब बहुत सारी टर्म्स इकट्ठी लिखी जाती हैं तो उसको हम पॉलिनोमियल्स बोल देते हैं, या फिर मैनी टर्म्स के कॉम्बिनेशन को हम पॉलिनोमियल कहते हैं। अब यहाँ पे मैनी का मतलब तो आपको पता है, अब टर्म्स का मतलब क्या होता है, अब वो टर्म्स देख लेते हैं हम। टर्म्स क्या होती है हमारी, टर्म्स किसको कहते हैं? कोई भी एक सिंगल एक्सप्रेशन, कोई भी एक सिंगल एक्सप्रेशन हो उसको हम क्या बोलेंगे? टर्म्स बोलेंगे। अब जैसे आपने देखा होगा एक्स स्क्वायर हो, वाई स्क्वायर हो, वाई हो, या फिर मान लिया फोर एक्स क्यूब आ जाए या फिर टू आ जाए, ये सब क्या है हमारी टर्म्स हैं। अलग अलग से, ये एक सिंगल टर्म है, ये एक सिंगल टर्म है, ये भी सिंगल टर्म, ये भी, ये भी, तो ये होती है हमारी सिंगल टर्म्स। इन टर्म्स को अगर हम इकट्ठा लिख दें तो हमारा क्या बन जाता है? पॉलिनोमियल बन जाता है। अब जैसे मान लिया हमारे पास दो टर्म है, या फिर एक इक्वेशन लिखता हूं मैं, x square plus two x plus three, तो ये क्या बन गई हमारी, एक पॉलिनोमियल बन गई। देखो इसके अंदर कितनी टर्म्स है, एक टर्म ये, एक टर्म ये, एक टर्म ये, तो थ्री टर्म्स का कॉम्बिनेशन क्या कहलाया हमारा? पॉलिनोमियल। अब आपको समझ में आ गया होगा कि पॉलिनोमियल क्या चीज होती है, उसके अंदर टर्म्स क्या चीज होती हैं। उसके बाद पढ़ेंगे हम कोफिशिएंट क्या चीज होती है। कोफिशिएंट क्या होता है? कोफिशिएंट से हमारा यहाँ पे मतलब है, जैसे मैं मान लो आपको कह दूं कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट इस इक्वेशन में क्या है, तो सबसे पहले तो हम एक्स स्क्वायर ढूंढेंगे, तो हमें ये मिल गया एक्स स्क्वायर। तो एक्स स्क्वायर के आगे जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू हो, यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है तो उसको वन मान लिया जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, इक्वल टू वन। क्लियर है? अगर कोफिशिएंट ऑफ कोई एक्स पूछ ले आपसे तो जल्दी सोचो क्या है, टू।
I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। ये हमारी कांस्टेंट टर्म होती है क्योंकि इसके साथ कोई भी x या कोई और वेरिएबल नहीं है। अब जैसे मान लिया इस तरीके से आ जाए इक्वेशन, माइनस का एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस फोर। अब यहाँ पे अगर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पूछे कोई तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, minus one. Minus two x का कोफिशिएंट पूछे तो क्या हो जाएगा, मतलब यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, माइनस का टू। अगर नेगेटिव हो तो नेगेटिव साथ में लेना है आपको। I hope आपको कोफिशिएंट भी क्लियर हो गया होगा, टर्म्स भी क्लियर हो गई है और पॉलिनोमियल क्या होती है ये भी क्लियर हो चुकी है। यहाँ पे तो कोई डाउट नहीं होगा आपको। अब बात करते हैं हम polynomial in one variable. Most important चीज है पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल। अब कोई भी इक्वेशन हो हमारी पॉलिनोमियल इक्वेशन होती है, उसके अंदर हम क्या करते हैं, लेटर्स को यूज करते हैं वेरिएबल को रिप्रेजेंट करने के लिए। अब जैसे इसके अंदर देखो मैंने x use कर लिया, कोई और इक्वेशन लिख दूं y square plus two y, इसके अंदर y use कर लिया, z square की फॉर्म में भी लिख सकता हूं z स्क्वायर प्लस वाई, ये z भी आ गया y भी आ गया, बट ये तो हमारा टू वेरिएबल हो जाएगा। z स्क्वायर प्लस z आ जाएगा, ये भी क्या हो गया, z variable use कर लिया। तो कोई भी लेटर यूज करना हमारा A B C D up to Z तक, वो क्या होता है हमारा वेरिएबल की फॉर्म में होता है। अब सबसे पहले समझो कि वेरिएबल होता क्या है, ठीक है, फिर पढ़ेंगे हम polynomial in one variable. Variable का मतलब होता है जिसकी वैल्यू बार बार चेंज होती रहे, ठीक है। अब जैसे देखो मैंने एक इक्वेशन लिख दी एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब यहाँ पे अगर x की जगह मैं वन पुट कर दूं तो क्या वैल्यू आ जाएगी, वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा वन, वन प्लस वन क्या आ गया, टू आ गया। अगर x की जगह मैं टू पुट कर दूं तो देखो टू का स्क्वायर क्या हो गया फोर, फोर प्लस वन फाइव। अब देखो ये वन तो फिक्स है, हमेशा वन ही ऐड हो रहा है, चेंज क्या हो रहा है, यहाँ पे वैल्यू चेंज हो रही है, तो ये x क्या हो जाएगा हमारा वेरिएबल कहलाएगा। I hope आपको समझ में आ गया। अब पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल का मतलब क्या होता है, जो भी हमारी पॉलिनोमियल इक्वेशन होती है, जैसे x square plus two x plus three लिख दिया, x square minus two x plus four लिख दिया, इसके अंदर देखो एक ही लेटर यूज हो रहा है x, यहाँ पे भी x, ये भी x, ये भी x, तो ये कहलाएंगे हमारी पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल। अगर बात की जाए टू वेरिएबल की तो क्या हो जाएगा, जैसे देखो ये जेड स्क्वायर प्लस वाई लिखा था मैंने, यहाँ पे एक लेटर z use हो रहा है, एक y use हो रहा है, तो यहाँ पे क्या हो गया टू वेरिएबल आ गए हमारे। तो वन वेरिएबल और टू वेरिएबल तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं इक्वेशन को देखते ही। अगर एक सिंगल लेटर हमारी पूरी की पूरी पॉलिनोमियल में है तो वो क्या कहलाएगी वन वेरिएबल में, दो या दो से ज्यादा वेरिएबल है तो वो टू वेरिएबल थ्री वेरिएबल्स में इक्वेशन बन जाएगी। I hope आपको समझ में आ गया है कि पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल का मतलब क्या होता है। नेक्स्ट देखते हैं अपने नेक्स्ट आता है हमारा degree of polynomial. Most important चीज है, आप आगे टेंथ क्लास में भी पढ़ेंगे और प्रीवियस क्लास में भी शायद आप पढ़ के आए हो डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल क्या चीज़ होती है। डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल का मतलब होता है कि जो भी हम वेरिएबल यूज करते हैं अपनी पॉलिनोमियल के अंदर, उसकी highest power, highest power of variable is called degree. तो यहाँ पे मैं एक छोटी सी डेफिनेशन लिख देता हूँ। यहाँ पे क्या बनती है, हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल क्या कहलाएगी हमारी, पॉलिनोमियल की डिग्री कहलाएगी। अब जैसे कोई इक्वेशन लिखता हूं मैं, टू एक्स की पावर फोर प्लस थ्री एक्स की पावर टू प्लस फाइव एक्स, कोई भी इक्वेशन लिख दी मैंने। अब देखो यहाँ पे क्या है, हमारी एक्स वेरिएबल यूज हो रहा है, तो इसमें हाईएस्ट पावर किसकी है, एक्स की पावर यहाँ फोर है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है। जिसकी पावर कुछ ना गिवन हो वहां पे वन माना जाता है। तो हाईएस्ट पावर कितनी हुई, फोर। तो यहाँ पे डिग्री जो हो जाएगी इसकी क्या हो जाएगी, फोर। समझ में आ गई बात। कोई और इक्वेशन लिख देता हूं, y square plus y cube plus y की पावर फाइव। इस इक्वेशन में क्या डिग्री है, तो वेरिएबल क्या यूज हो रहा है हमारा, y। तो यहाँ पे हाईएस्ट पावर कितनी है, फाइव, तो यहाँ पे डिग्री जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, फाइव। तो इस तरीके से तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब डिग्री के बेसिस पे हमारी जो पॉलिनोमियल होती है वो तीन टाइप से हम यहाँ पे पढ़ेंगे। एक तो हमारी लीनियर पॉलिनोमियल होती है, एक क्वाड्रेटिक होती है, एक क्यूबिक होती है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं हम लीनियर की। लीनियर पॉलिनोमियल कौन सी होगी, अगर हमारी डिग्री जो है वन हो, हाईएस्ट डिग्री क्या हो, वन, तो हम उसको लीनियर पॉलिनोमियल बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको, लीनियर पॉलिनोमियल। जैसे एग्जांपल दे दें यहाँ पे टू एक्स प्लस थ्री आ जाए, फोर एक्स आ गया, या फिर फाइव एक्स प्लस सिक्स आ गया, कोई और इक्वेशन आ जाए सिक्स वाई प्लस टू आ जाए, जेड की फॉर्म में आ जाए फाइव जेड प्लस टू आ जाए, यू की फॉर्म में आ जाए टू you plus six आ जाए, कोई भी इक्वेशन आ सकती है, कोई भी वैल्यू हो सकती है, यहाँ पे एक्सप्रेशन हो सकता है। देखो x की पावर क्या है यहाँ पे वन, यहाँ भी x की वन, यहाँ भी वन, सभी की पावर क्या है, मैक्सिमम डिग्री क्या है, वन। तो इनको हम बोलेंगे लीनियर इक्वेशन। I hope आपको समझ में आ गया लीनियर किस तरीके से होती है। उसके बाद बात करते हैं हम क्वाड्रेटिक की। क्वाड्रेटिक इक्वेशन या फिर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कौन सी होगी, जब डिग्री हमारी कितनी हो जाए, टू हो जाए। अगर हमारी पॉलिनोमियल की डिग्री टू हो तो हम उसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं। कैसे, जैसे two x square plus three x plus four ऐसे आ जाए इक्वेशन, या फिर आ जाए A x square plus b x ऐसे हो जाए, तो ये ए और बी क्या है हमारे कोफिशिएंट्स, यहाँ पे टू कोफिशिएंट्स है, ये थ्री कोफिशिएंट्स है, तो ये भी क्या है क्वाड्रेटिक। या फिर ऐसे आ जाए वाई स्क्वायर प्लस टू आ जाए, तो यहाँ पे भी देखो वाई की पावर क्या है टू, तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्लियर है। नेक्स्ट बात करते हैं हम जो थर्ड हमारे सिलेबस में होती है वो है क्यूबिक। क्यूबिक के अंदर क्या आ जाएगी, डिग्री जो होगी हमारी वो कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। अगर मैक्सिमम डिग्री वेरिएबल की थ्री हो तो उस इक्वेशन को हम क्यूबिक इक्वेशन या फिर क्यूबिक पॉलिनोमियल कहते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे लेते हैं जेड क्यूब प्लस में टू जेड इस तरीके से हो, या फिर मान लिया वाई स्क्वायर प्लस में टू वाई क्यूब प्लस में वाई हो, आगे पीछे कहीं भी हो सकती है, डिग्री देखनी है हमें। मैक्सिमम यहाँ पे वाई वेरिएबल यूज हो रहा है, हाईएस्ट डिग्री क्या है तीन, तो ये क्या हो जाएगी हमारी क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो I hope आपको लीनियर, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक पॉलिनोमियल का अच्छे से मतलब पता लग गया है कि देखते ही आप पहचान सकते हो कि क्यूबिक है, क्वाड्रेटिक है या लीनियर है। नेक्स्ट बात करते हैं हम अपनी फैक्टर्स ऑफ पॉलिनोमियल की। अब फैक्टर्स ऑफ पॉलिनोमियल का मतलब क्या होता है? कई जगह आपको फैक्टर्स मिल सकते हैं, कई जगह आपको जीरोज भी मिल सकती है लिखी, जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल या फिर रूट्स ऑफ पॉलिनोमियल। जो ये पॉलिनोमियल चैप्टर है ना क्लास टेंथ में भी आपका आने वाला है, तो इसको आप बहुत अच्छे से कीजिए। बहुत सारे चैप्टर हैं जो नाइन्थ के टेंथ क्लास में यूज होने वाले हैं, तो आपको अच्छे से नाइन्थ का मैथ क्लियर होना चाहिए, ठीक है। आप टेंथ का मैथ बिल्कुल ईजिली कर पाएंगे, मैंने करवा रखा है सिलेबस, तो वहां से आप कर सकते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, factors of polynomial, zeros of polynomial, roots of polynomial, तीनों का मतलब सेम होता है। अब ये होते क्या है ये चीज देख लेते हैं। फैक्टर्स, जीरोज और रूट्स का मतलब होता है कि जिस वैल्यू पे हमारी पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो हो जाए, क्या कहा है मैंने, जिस वैल्यू पे हमारी पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो आ जाए उसको कहते हैं उसका फैक्टर, जीरोज या फिर रूट्स। अब यहाँ पे एक एग्जांपल लेके चलूंगा मैं, वहां से आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो मान लिया मैं कह दूं मेरे पास एक पॉलिनोमियल है लीनियर x माइनस टू, तो इसका फैक्टर क्या होगा? इसका फैक्टर बनाने के लिए मैंने क्या कहा है, पॉलिनोमियल क्या हो जाना चाहिए, इक्वल टू जीरो आ जाना चाहिए। तो यहां से देखो मैं फाइंड आउट कर लूंगा, x माइनस टू को राइट साइड लेके जाऊंगा तो x इक्वल टू टू, तो x इक्वल टू टू क्या बन गया इसका फैक्टर, जीरोज या रूट्स, कुछ भी बोल सकते हैं। देखो अब x की जगह टू पुट करूंगा तो इसका रिजल्ट जीरो आ जाएगा, टू माइनस टू जीरो, तो x is equal to two क्या हो गया इसका फैक्टर। ये तो थी हमारी लीनियर इक्वेशन। अगर मान लिया हमारे पास हो क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जैसे एग्जांपल के तौर पे कोई इक्वेशन है हमारी x square plus five x plus six, ये है। अब इसके अंदर से हमने फैक्टर फाइंड आउट करने होते हैं, तो इसके फैक्टर कर फाइंड आउट करने के अलग अलग मेथड होते हैं। स्प्लिटिंग द मिडल टर्म भी होता है, या फिर जैसे मान लिया मुझे पता है इसका फैक्टर जो है x equal to minus three है, अभी सोल्व करके भी देखेंगे इसको, x equal to minus three पे इसकी वैल्यू जीरो आनी चाहिए, तब इसको x equal to minus three इसका फैक्टर बोला जाएगा। देखेंगे इसको माइनस थ्री पुट करके x की जगह, तो यहाँ पे पुट किया माइनस थ्री का square plus five into minus three plus six, minus three का स्क्वायर करेंगे तो थ्री का स्क्वायर नाइन, माइनस का स्क्वायर किया तो प्लस हो जाएगा। यहाँ पे फाइव थ्री जा माइनस का फिफ्टीन आ जाएगा, प्लस में सिक्स, सिक्स और नाइन पॉजिटिव है तो क्या हो जाएगा फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन, तो फिफ्टीन में से फिफ्टीन गया तो क्या आ गया जीरो। तो x equal to minus three पे इस पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या आ गई जीरो, तो x equal to minus three क्या हो गया इसका फैक्टर, या फिर रूट्स या फिर जीरोज, कुछ भी बोल सकते हैं। I hope आपको थोड़ा सा पता लग गया होगा कि फैक्टर जीरोज या रूट्स होते क्या हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इनके फैक्टर्स कैसे फाइंड आउट किए जाते हैं। लीनियर इक्वेशन के तो डायरेक्टली इक्वल जीरो पुट करो, फैक्टर आ गया हमारा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फैक्टर्स कैसे निकलते हैं वो देखते हैं। हमारे पास मान लिया इक्वेशन है x square plus five x plus six, clear. अब ध्यान ये रखना है आपको, ध्यान से समझो, क्लास टेंथ में भी यूज होने वाले हैं, इलेवेंथ में भी। मिडल द स्प्लिटिंग टर्म ना बच्चों को कंफ्यूज करती है कि कौन सा पॉजिटिव कौन सा नेगेटिव, कब लेना है कैसे लेना है। मैं बिल्कुल सिंपल तरीका बताऊंगा, कहीं पे नहीं मिलेगा आपको, ध्यान से समझो। देखो यहाँ पे क्या है, x square plus five x plus six. हमारी जो इक्वेशन होती है ना वो क्या होती है, ए एक्स स्क्वायर प्लस ये जो होता है ना बीच वाली टर्म, ये होती है सम, प्लस में ये जो लास्ट वाली टर्म होती है ये होती है प्रोडक्ट। ये चीज ध्यान रखनी है, बीच वाली टर्म जो होती है वो सम ऑफ रूट्स होती है, लास्ट वाली टर्म जो होती है वो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स होती है। मतलब जो इसके फैक्टर होंगे ना उनकी मल्टीप्लाई करके तो सिक्स आना चाहिए और ऐड सब्ट्रैक्ट करके क्या आना चाहिए, फाइव आना चाहिए। तो हमने सिक्स को पकड़ना है, तो प्रोडक्ट कितनी होनी चाहिए, सिक्स। सिक्स के फैक्टर बनाओ, किस किस की टेबल में सिक्स आता है। देखो एक तो सिक्स वन जा सिक्स आता है, एक टू थ्री जा सिक्स होता है, बन गए। अब देखो यहाँ पे सिक्स और वन को ऐड करूंगा तो सेवन आ रहा है, बट हमें चाहिए कितना, सम करके फाइव चाहिए, तो ये तो हम लेंगे नहीं, तो ये छोड़ देंगे। टू थ्री जा मल्टीप्लाई करनी है, प्रोडक्ट बोल रहा था तो प्रोडक्ट करके सिक्स आ रहा है, और ऐड करके कितना आना चाहिए फाइव, तो टू और थ्री कितना होता है फाइव। तो हमारे जो फैक्टर्स लेंगे वो क्या लेंगे, टू और थ्री। तो देखो इसको कैसे लिख देंगे, जो हमारी ये इक्वेशन थी एक्स स्क्वायर प्लस फाइव को कैसे ब्रेक कर सकता हूं मैं, two plus three into x plus में सिक्स।
क्या बन गया, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स के अंदर मल्टीप्लाई करो टू एक्स, थ्री से मल्टीप्लाई करो थ्री एक्स प्लस सिक्स। अब देखो फर्स्ट जो टू टर्म्स हैं इनमें से कॉमन क्या आ रहा है, एक्स इसमें भी है इसमें भी है, तो एक्स कॉमन आ गया। यहां से एक एक्स बाहर गया तो एक एक्स बच गया, प्लस यहाँ पे एक्स बाहर जा चुका तो यहाँ पे क्या बच गया, टू। नेक्स्ट अब दो टर्म अगली वाली देखते हैं, इनमें से क्या कॉमन आ रहा है। देखो यहाँ पे थ्री एक्स है, सिक्स को मैं थ्री इंटू टू लिख सकता हूँ, थ्री टू जा सिक्स, तो थ्री इसमें भी है इसमें भी है, तो थ्री कॉमन आ गया। यहाँ से थ्री बाहर चला गया तो यहाँ पे क्या बचा एक्स, यहाँ से थ्री चला गया तो क्या बचा टू। क्लियर। अब देखो x प्लस टू ये है, x प्लस टू ये, इसको लिख देंगे इकट्ठा, और ये एक बच गया x प्लस थ्री। क्लियर। अब इनको इक्वल टू किसके टेकना है, हमें रखना है जीरो के इक्वल रखना है। क्यों रखना है, क्योंकि फैक्टर्स तभी होंगे जब हमारी पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या आ जाए जीरो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक बार तो x plus two equal to zero, एक बार x plus three equal to zero. तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ गई माइनस टू, यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ गई माइनस थ्री। तो इसके दो फैक्टर आ गए x इक्वल टू टू और x equal to minus three. अब देखो मैंने x इक्वल टू माइनस थ्री लेके किया था, x इक्वल टू माइनस टू भी अगर इस इक्वेशन में पुट करेंगे ना तब भी आंसर जीरो आएगा। तो ये दोनों क्या हो गए इसके फैक्टर। आई होप क्लियर हो गया आपको। सिमिलरली हम क्यूबिक के निकालते हैं, क्यूबिक के हम क्वेश्चंस के अंदर करेंगे, कैसे फाइंड आउट करते हैं ये तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, काफी लंबी वीडियो हो जाएगी अगर क्यूबिक के भी यहाँ पे बताऊंगा तो मैं। अब यहाँ पे क्या चीज क्लियर हुई हमें, देखो अगर हमारी डिग्री वन हो, मींस लीनियर इक्वेशन हो तो एक फैक्टर होगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो तो दो फैक्टर होंगे, क्यूबिक इक्वेशन होगी मतलब डिग्री जिसकी थ्री होगी तो उसके तीन फैक्टर्स होंगे। तो मतलब जिसकी जितनी डिग्री उतने ही उस इक्वेशन के क्या होते हैं, फैक्टर्स होते हैं। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो चुकी है। जो मैं ये चीजें बताता हूं ये आप नोट डाउन करते रहा करो, साथ में कॉपी पे अपने नोट्स प्रिपेयर करते रहा करो। तो इस तरीके से हम फैक्टर्स फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम अपनी डिवीजन किस तरीके से की जाती है। अब सिंपल डिवीजन तो आपने आती होगी, मान लिया 25 को 5 से डिवाइड करना है, कर दिया। अब पॉलिनोमियल को किसी दूसरी इक्वेशन से डिवाइड करना हो तो कैसे करते हैं। मान लिया हमारे पास कोई इक्वेशन है five x cube plus four x square plus seven x plus eight, इसको डिवाइड करना है, divide by x plus one से मान लिया हमने इसको क्या करना है, डिवाइड करना है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम इसकी डिवीजन करेंगे।
ये आ गया हमारा five x cube plus four x square plus seven x plus eight. इसको डिवाइड करना है x प्लस वन से। देखो यहाँ पे फर्स्ट टर्म क्या है, फाइव एक्स क्यूब, यहाँ पे फर्स्ट टर्म क्या है x, तो दोनों उठा लो, फाइव एक्स क्यूब अपॉन में x, एक एक्स से एक एक्स कटेगा तो यहाँ पे x की पावर टू बच जाएगा, तो क्या बचा फाइव एक्स की पावर टू, तो फाइव एक्स की पावर टू पे चला जाएगा ये। इसकी इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा फाइव एक्स की पावर थ्री, ये टू पावर है ये वन है तो पावर ऐड हो जाएंगी टू और वन एक्स की पावर थ्री। फिर फाइव एक्स स्क्वायर की वन से करेंगे तो क्या आ जाएगा प्लस का फाइव एक्स स्क्वायर। जिसकी पावर जितनी है उतनी के नीचे ही रखना है, जैसे थ्री पावर वाला था थ्री के नीचे, टू पावर वाला है टू के नीचे। अब इसको क्या करेंगे, दोनों पॉजिटिव है तो सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ये कैंसिल आउट, माइनस के फाइव में से फोर गया तो माइनस का एक्स स्क्वायर बचेगा, ये हमारे एज it is आ जाएंगे। इनको सिंपली ऐसे के ऐसे लिख दो सेवन एक्स प्लस एट। अब देखो नेक्स्ट टर्म क्या है, माइनस का एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या है एक्स, एक एक्स से एक्स कटेगा तो क्या बचा माइनस का एक्स, तो माइनस के एक्स पे चला गया। माइनस के एक्स की एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का एक्स स्क्वायर, माइनस के एक्स की वन से करेंगे तो माइनस का एक्स, इसको प्लस करेंगे इसको भी plus, cancel out. Seven x और एक्स क्या हो गया एट एक्स प्लस में एट। अब यहां से इसकी फर्स्ट टर्म उठाओ क्या है एट एक्स, यहां से इसकी फर्स्ट टर्म एक्स, तो एक्स से एक्स कैंसिल तो क्या बचा एट, तो अब ये जाएगा प्लस के एट पे। एट से एक्स की मल्टीप्लाई की एट एक्स, एट की वन से की तो प्लस का एट, दोनों पॉजिटिव है नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, कैंसिल, ये भी कैंसिल। तो हमारा जो डिवाइड करके कोशिएंट आ गया वो क्या आ गया five x square minus x plus में एट, और रिमाइंडर क्या बचा हमारा यहाँ पे जीरो। अब एक चीज आपको पता होगी डिवाइड का फॉर्मूला जो होता है वो क्या होता है कि जो हमारा डिवाइडेंड होता है वो किसके इक्वल होता है हमारा divisor multiply by quotient plus में क्या होता है रिमाइंडर। अब देखो यहां पे डिवाइडेंड क्या है, मतलब किसको भाग किया है, ये हो गया हमारा डिवाइडेंड। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फाइव एक्स क्यूब प्लस में फोर एक्स स्क्वायर प्लस में सेवन एक्स प्लस में eight is equal to divisor क्या होता है जिससे हम डिवाइड करते हैं, डिवाइड किससे किया है एक्स प्लस वन से, मल्टीप्लाई किससे करेंगे कोशिएंट, कोशिएंट मतलब जो डिवाइड करके आया है हमारा, क्या आ गया five x square minus x plus eight.
माइनस का x प्लस एट, और प्लस में क्या होता है रिमाइंडर, रिमाइंडर तो कुछ बचा ही नहीं तो जीरो। तो ये रिजल्ट होता है, ये इसके इक्वल होता है। ये चीज आपको याद रखनी है, dividend equal to divisor into quotient plus remainder के इक्वल होता है। I hope ये डिवीजन भी आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, बाकी जो क्वेश्चंस करेंगे वहां से और अच्छे से क्लियर हो जाएगी। अब लास्ट बात कर लेते हैं इस चैप्टर्स के फॉर्मूलाज की। जो भी आइडेंटिटीज है हमारी उनको देख लेते हैं, कौन कौन सी आइडेंटिटी है वो देखते हैं। तो ये हमारे मेन आइडेंटिटीज हैं, फॉर्मूलाज हैं जो हमारे पॉलिनोमियल चैप्टर के अंदर यूज होने वाले हैं। इनके आइडेंटिटीज को हम देख लेते हैं ये किसके इक्वल होती हैं। सबसे पहले फॉर्मूला है हमारा, कुछ फॉर्मूले आपको इनमें से पता भी हो सकते हैं। ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, प्रीवियस क्लास में पढ़ के आए हैं, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में two A B, clear. Next है हमारा A square plus B square minus two A B. देखो यहाँ पे प्लस था तो प्लस है, माइनस था तो यहाँ पे माइनस आ गया। एक फॉर्मूला, दो फॉर्मूले क्लियर। नेक्स्ट हमारा A square minus B square किसके इक्वल होता है, ए माइनस बी और ए प्लस बी के। ये फॉर्मूलेज आपको अच्छे से लर्न होने चाहिए तभी क्वेश्चंस आप कर पाएंगे, ठीक है। अब देखो x प्लस ए है, x प्लस बी, इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, x square plus A plus B into x plus में a b. Similarly x minus A x minus B है, यहाँ पे फॉर्मूला क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर, यहाँ पे प्लस की जगह माइनस आ जाएगा, बाकी formula same, a plus B into x plus में ए बी। नेक्स्ट बात करते हैं, अब थ्री टर्म्स आ जाए हमारी, अगर x plus y plus z का होल स्क्वायर, तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, x square plus y square plus z square plus में टू एक्स वाई प्लस में टू वाई जेड प्लस में टू जेड एक्स। बिल्कुल इसी तरीके से है, देखो एक्स वाई जेड थे तो x square y square z square plus में टू एक्स वाई, फिर टू वाई जेड, फिर टू जेड एक्स, दो दो का कॉम्बिनेशन बना देंगे, क्लियर है। नेक्स्ट है एक्स प्लस वाई का क्यूब, यहाँ पे ए प्लस बी का क्यूब भी हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो x प्लस वाई का क्यूब क्या फॉर्मूला बन जाएगा, x cube plus y cube plus में थ्री एक्स वाई इंटू में एक्स प्लस वाई, या फिर कई जगह इसको एक्सपेंड करके ऐसे भी लिख देते हैं, x cube plus y cube plus में three x square y plus में three x y square, means इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दी, क्लियर है। नेक्स्ट x माइनस वाई का क्यूब क्या बन जाएगा, x cube minus y cube minus में थ्री एक्स वाई इंटू में एक्स माइनस वाई, सभी जगह माइनस। इसको एक्सपेंड करके लिखेंगे तो क्या बन जाएगा, x cube minus y cube minus में थ्री एक्स स्क्वायर वाई और माइनस माइनस की करेंगे तो plus three x y square.
क्लियर? लास्ट फॉर्मूला देख लेते हैं क्या है, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. ये एक दो क्वेश्चन में यूज होगा तो आपको पता होना चाहिए किसके इक्वल होता है, x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus में एक्स वाई माइनस में वाई जेड माइनस में जेड एक्स। ये आइडेंटिटी होती है हमारी। मोस्टली जो यूज होंगी ये आइडेंटिटी है, कोई और नई आइडेंटिटी आएगी तो उसको हम आगे डिस्कस कर लेंगे। आई होप ये चैप्टर का इंट्रोडक्शन आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। अगर कहीं पे डाउट है तो आप एक बार दोबारा इस इंट्रोडक्शन को कीजिए। कोई चीज़ अगर समझ में नहीं आए तो कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अदरवाइज इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, क्योंकि क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का सिलेबस इस चैनल पे अवेलेबल है। Thank you students for watching this video. Thanks for your love and support for this channel. Thanks.